Hello guys, welcome back on your own channel FOLLOWYOURPASSION. आज मैं स्पेशली बात करना चाहती हूँ एजुकेशन वाले बच्चों से जो एनटीए नेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं पेपर 09, ठीक है। तो एजुकेशन वाले बच्चों को मैं सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि कंफ्यूज ना हो, अपने माइंड को सेट रखें। देखिए, जब एग्ज़ाम की डेट आई थी हमारे पास, जब डेट आई थी 16, ऑल ऑफ you know कि कोई भी एग्री नहीं कर रहा था उस time, and I think that time only 24 students जो रेडी थे एग्ज़ाम देने के लिए जब पोल हुई थी और वोट की वोटिंग हुई थी, जब गवर्नमेंट ने वोटिंग कराई थी। तो आप ये देखिए कि ओनली 24, वो भी कोई अदर सब्जेक्ट से भी हो सकता है, मे बी ज़रूरी नहीं वो एजुकेशन से ही हो। तो आप ये देखिए 2 और 3% ओनली एग्री थे 16 के एग्ज़ाम के लिए। उसके बाद जब अगर एग्ज़ाम की डेट को दोबारा से पोस्टपोन किया गया, 16 से 24 बोला गया, तो मेंटली फिर से डिस्टर्ब हो गए बच्चे कि अब 16 को क्यों नहीं हुआ। आप पहले 16 के लिए भी रेडी नहीं थे, बट आपने जब अपने माइंड को सेट किया कि हाँ 16 को एग्ज़ाम देना है, तो आप लोगों ने किया, अपनी तरफ से 16 के एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर किया। उसके बाद एडमिट कार्ड को लेकर बहुत सारे कंफ्यूजन हुए, बहुत सारे अलग-अलग बातें सामने आई और फिर से डिस्टर्ब हो गए। उसके बाद दोबारा से पोस्टपोन हुई डेट, 24 25 हुई। उसके बाद चलो कोई बात नहीं, 24 से तो एग्ज़ाम वैसे स्टार्ट हो चुके हैं, बट यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एजुकेशन वाले बच्चों की जो कि 21 अक्टूबर को चला गया है। तो अब भी जहाँ पर 50% में भी बच्चे कह रहे होंगे नहीं ये गलत हुआ है, तो वहीं पर 50% बच्चे ऐसे भी होंगे जो कुछ ही दिन से प्रिपरेशन स्टार्ट करके बैठे थे, वो सोच रहे थे इस बार नहीं हम अगली बार करेंगे, इस बार सिर्फ हमें क्या है अटैम्प्ट करना है, देखना है कि कैसे क्या होता है। अब वो क्या सोच रहे हैं कि हम भी प्रिपेयर कर सकते हैं क्योंकि हमें 1 मंथ मिल गया है। लेकिन जहाँ जो बच्चे 16 के लिए रेडी थे, जो 24 के लिए रेडी हैं, वो डिस्टर्ब क्यों हो रहे हैं? उनको डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं होना है क्योंकि वो और भी बेहतर जो है तैयारी कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे क्वेरी कर रहे हैं कि हमें जो प्लस का जो कोर्स है वो लेना चाहिए या अदर कोर्सेज हैं, कोई कोर्स ले। देखो ये आप पर डिपेंड करता है, इट्स अप टू you कि आप क्या करना चाहते हैं। आप चाहें तो क्रक्स आपके पास है, आपके पास वीडियोस आप देख चुके हैं, अपनी तरफ से एग्ज़ाम की तैयारी आप कर चुके थे, अगर पोस्टपोन ना होता तो भी आप एग्ज़ाम दे चुके होते अब तक में भी। तो अब आप ये ना सोचें कि हमें क्या करना चाहिए, अब सिर्फ अपने माइंड को सेट कीजिए। और आपके माइंड को सेट करने के लिए मैं भी कुछ आपकी हेल्प करना चाहती हूँ कि आप क्या है मेनली क्या करते हैं अपने माइंड को सेट करने के लिए। सबसे पहले एक रिजल्ट लाना है हमें, यानी कि एनटीए नेट जो नेट है एजुकेशन से आप वो क्लियर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, फर्स्टली आपको परफॉर्म करना होगा। फिर जो आपकी परफॉर्मेंस होगी उसके अकॉर्डिंग आपका एटीट्यूड चेंज होगा। जब आपका एटीट्यूड चेंज होगा तो आपके बिहेवियर में चेंज आएगा। And all of you know, behaviour का चेंज होना मतलब कि लर्निंग, कहीं ना कहीं आप चीज़ों को लर्न कर रहे हैं कि आपका बिहेवियर चेंज हो रहा है। और जहाँ बिहेवियर चेंज हुआ, I will start the actions, और आपने एक्शन स्टार्ट किया, आपने एक्शन लिया उस चीज़ पे, ठीक है, तो उसके बाद आपका क्या है, डेफिनेटली रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। तो अपने माइंड को सेट रखिए, ये ना सोचें कि अब ट्वेंटी फर्स्ट को भी कुछ बातें सामने आ रही हैं कि मे बी छठ की पूजा है, दुर्गा पूजा है, इस वजह से प्रीपोन होगा, पोस्टपोन होगा, होने दीजिए। हमारा एग्ज़ाम तो सिक्सटीन को भी हो चुका था, हो चुका है आपकी तरफ से। तो अब ये ना सोचें, एग्ज़ाम का बर्डन छोड़ दो। अब बहुत ध्यान से मेरी बात सुनना, सिर्फ क्या करेंगे आप लोग, बिल्कुल सब कुछ छोड़ दो, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हो, पेपर वन और पेपर टू डेली एक प्रीवियस ईयर सॉल्व कीजिए, सुबह शाम जब भी आपको टाइम है, ज़्यादा हेडेक मत लीजिए और स्टडी को छोड़ना नहीं है, अपनी रेगुलरिटी को बिल्कुल भी नहीं तोड़ना है। तो आपको करना क्या है, यूनिट वाइज टेन डेज में आप क्या करेंगे, जितनी भी यूनिट आपको डिफ़िकल्ट लगती हैं या जो भी जो टॉपिक था आपने छोड़ दिया था, पहले तो इस वीक में जो फर्स्ट थ्री और फोर डेज़ हैं इसमें जो टॉपिक आप छोड़ चुके थे या बिल्कुल नहीं करना चाहते थे आप, या जिसमें आपके क्वेश्चंस जिस कंसेप्ट से ज़्यादा रॉन्ग होते हैं, पहले उन कंसेप्ट्स को क्लियर कीजिए। उसके बाद जो प्लेन पेपर आते हैं, फोर साइज शीट, या फिर आप रजिस्टर ले सकते हैं या कोई छोटी सी नोटबुक लगा सकते हैं, बहुत शॉर्ट में आप सबके पास पीडीएफ भी है, नोट्स भी है, कंटेंट भी हो चुका है। तो अब सिर्फ क्या करेंगे आप, एक यूनिट को सिर्फ दो पेजेस पे उसका क्रक्स निकालेंगे, उसको लिखेंगे, ताकि जो एग्ज़ाम डेज में, जो एग्ज़ाम वाला दिन होगा उस दिन आपको रिवीजन में बहुत हेल्प होगी, क्योंकि आप पूरी बुक या पूरी पीडीएफ, पूरी किसी यूनिट की पीडीएफ को रिवाइज नहीं कर सकते एग्ज़ाम वाले दिन। तो उस दिन आप क्या करेंगे, जैसे बुद्धिज़्म है, eight fold path, four noble truth, तो मतलब क्या है कि जो क्रक्स है, जो ऐसा वर्ड जिससे आपको क्या है पूरी इमेज हो आ जाए आपके माइंड में कि इस टॉपिक में किस तरह से किस चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है, और उसको फिर सिर्फ ऐसे नहीं करना है, जो भी डेज बचे हैं डेली आपको वन यूनिट, एक यूनिट डेली उठानी है। पहले आप जो 200 मार्क्स यानी कि जो आपका खुद का सब्जेक्ट है एजुकेशन, उसको उठाइए और डेली की एक यूनिट को कंप्लीट कीजिए, एक यूनिट डेली। हालांकि आप कर चुके होंगे रिवीजन, बहुत कर चुके होंगे, लेकिन जो रिवीजन आप कर चुके हैं, जो मेहनत आप 20 दिन से, 25 दिन से, महीने से कर रहे हैं, वो वेस्ट हो जाएगी अगर आपने इन दिनों में दोबारा से रिवाइज़ नहीं किया, क्योंकि जो करंटली रिवाइज़ करते हैं वो माइंड में सेट हो जाता है। तो रिवीजन बहुत ज़रूरी है और बहुत देर तक जो टॉपिक आप कर चुके हैं उसकी वीडियो दोबारा देखना, उसके लिए बैठना, मे बी वो आप पे डिपेंड करता है, बाकी मुझे लगता है ये वेस्टेज ऑफ टाइम है। तो अब आप खुद सेल्फ स्टडी, आप ये सोचिए कि गॉड ने आपको टाइम दिया है सेल्फ स्टडी का, क्योंकि अब तक आप लगे थे सिलेबस को कंप्लीट करने में, किस किसी तरह से दस यूनिट फर्स्ट पेपर की, जो टेन यूनिट्स है वो सेकंड पेपर की हम कंप्लीटली पढ़ लें, उनको रिवाइज कर लें, फिर क्वेश्चन सॉल्व करें। अब आप सुबह शाम एक एक पेपर को सॉल्व भी कर सकते हैं और सेल्फ स्टडी कीजिए। अब आप क्या करेंगे कि फर्स्ट पेपर को पेपर यूनिट वाइज रिवाइज करेंगे, क्रक्स लिखेंगे। इवन आप सिर्फ एक घंटा भी देंगे आपको पता चल जाएगा आपको इस यूनिट से क्या नहीं आता। सिर्फ आगे सिलेबस रखिए, सिलेबस की एक कॉपी रखिए, यूनिट ए देखिए, यूनिट वन की फर्स्ट क्या है, सपोज करो हम फर्स्ट यूनिट से स्टार्ट करते हैं। इंडियन जो फिलोसफी हैं तो उसके स्कूल हैं इंडियन और वेस्टर्न, तो पहले इंडियन से स्टार्ट कीजिए। सबसे पहले हमारे सिलेबस में क्या है, सांख्य फिलोसफी, तो संख्या लिखिए, ठीक है। उसमें आपको क्या ध्यान आता है, कॉन्स्टेंट याद आते हैं आपको, पुरुषा, प्रकृति, उनका सीक्वेंस याद आता है, किसने दिया, कपिला ने दिया। तो इस तरह से रिमाइंड कीजिए चीज़ों को और ये सोचिए कि कौन सी चीज़ है जो इसमें मैं भूल गई हूँ, और उसको क्या कीजिए, पेपर पे लिखिए सिर्फ क्रक्स को। इवन सिर्फ आप टू और थ्री लाइंस में, और मे बी अगर प्लेन पेपर है तब भी टू और थ्री लाइंस में ख़त्म, तो संख्या, उसके बाद वेदांता, इसी तरह से एक पेज पे आपका ए पार्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए, यानी कि पूरी कंप्लीट यूनिट करने के लिए दो पेजेस, ठीक है, टू पेजेस यूज़ कीजिए। तो ये जो क्रक्स है इसको फटाफट रिवाइज कीजिएगा, स्टैटिक पोर्शन लिखिएगा बस। और अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरह से रिवाइज करें, या मैं बोर्ड पे इस तरह से रिवाइज कराऊं, या मैं नोट्स में ही नोट्स ही ऐसे बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, या तो यूनिट वाइज कह, अगर आप कहेंगे तो टेन डेज़ में टेन यूनिट्स को हम इसी तरह से क्रक्स को करते हुए रिवाइज करेंगे। अगर आप चाहते हैं मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, को किसी टॉपिक में आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो उस टॉपिक को कमेंट में प्लीज़ मेंशन कीजिए, तो हम उसको सॉल्व करेंगे, डिस्कस करेंगे। ये एक्स्ट्रा टाइम मिला है, इसको यूटिलाइज़ कीजिए, वेस्ट नहीं करना है। और वीडियोस आप क्या हैं, बीस से तीस मिनट की वीडियो में भी आप अगर हाउस वाइफ हैं तो खाना बनाते हुए देख सकते हैं, अगर आप बॉयज़ हैं, आप वॉक पे गए हैं तो उस टाइम आप हैंड्स फ्री यूज़ करते हुए, ब्लूटूथ यूज़ करते हुए आप उस टाइम उसको सुन सकते हैं। सिर्फ आपको क्रक्स सुनना है। तो अगर आप चाहते हैं एक mindset की सीरीज़ लेकर आएँ टेन यूनिट्स की हम, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड बी मोटिवेटेड, डीमोटिवेट नहीं होना है। और ये तो बिल्कुल छोड़ दो एग्ज़ाम कब होगा, कैसे होगा, क्योंकि एग्ज़ाम आपकी तरफ से सिक्सटीन को हो चुका है, आपकी प्रिपरेशन हो चुकी है, ये आपको एक्स्ट्रा टाइम मिला है जीआरएफ के लिए, ठीक है। और जिनको न्यू स्टार्टिंग से टाइम मिला है वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं स्टार्टिंग से। तो ये हमारे लिए क्या है, एक्स्ट्रा टाइम है, एक्स्ट्रा बेनिफिट है, इसको यूटिलाइज़ कीजिए, वेस्ट मत कीजिए इस टाइम को। Thank you, bye bye, thank you for watching, bye.